Hello guys, this is Pradeep Bhagat, welcome to my YouTube channel pk7p।
नमस्कार, हम आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Ncert Hindi class 9 का Chapter 7 mere bachpan ke din, जिनके लेखिका है महादेवी वर्मा। हम लोग इस वीडियो के माध्यम से इस चैप्टर का सारांश को समझेंगे। अगर आप लोग इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर वाला वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाकर जरूर देख ले। प्लीज गाइस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों को कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देता हूँ और एक एक वर्ड का मीनिंग को तोड़ तोड़ कर समझाता हूँ।
और हाँ गाइस, आगे बढ़ने से पहले ज़रा इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस का भी लुत्फ़ उठाते रहें।
देखिए, महादेवी वर्मा का जन्म 1907 में उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद शहर में हुआ था। उनकी शिक्षा दीक्षा प्रयाग में हुई। प्रयाग महिला विद्यापीठ में प्राचार्य पद पर लंबे समय तक कार्य करते हुए उन्होंने लड़कियों की शिक्षा के लिए काफ़ी प्रयत्न किए। सन 1987 में उनका देहांत हो गया, यानी 80 साल की उम्र में उनका देहांत हो गया। महादेवी जी छायावाद के प्रमुख कवियों में से एक थी। निहार, रश्मि, नीरजा, यमा, दीपशिखा उनके प्रमुख काव्य संग्रह है। कविता के साथ साथ उन्होंने सशक्त गद्य रचनाएं भी लिखी है, जिनमें रेखा चित्र तथा संस्मरण प्रमुख है। अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएं, पथ के साथ ही श्रृंखला की कड़ियां उनकी महत्वपूर्ण गद्य रचनाएं हैं। महादेवी वर्मा को साहित्य अकादमी एवं ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। भारत सरकार ने उन्हें पद्म भूषण से अलंकृत किया। अलंकृत किया का मतलब हो रहा उसे पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया है। महादेवी वर्मा की साहित्य साधना के पीछे एक और आज़ादी के आंदोलन की प्रेरणा है, तो दूसरी ओर भारतीय समाज में स्त्री जीवन की वास्तविक स्थिति को बोध भी है। hindi गद्य साहित्य में संस्मरण एवं रेखाचित्र को बुलंदियों तक पहुंचाने का श्रेय महादेवी वर्मा जी को है। उनके संस्मरणों और रेखाचित्रों में शोषित पीड़ित लोगों के प्रति ही नहीं बल्कि पशु पक्षियों के लिए भी आत्मीयता एवं अक्षय करुणा प्रकट हुई है। उनकी भाषा शैली सरल एवं स्पष्ट है तथा शब्द चयन प्रभावपूर्ण और चित्रात्मक है। mere bachpan ke din में महादेवी जी ने अपने बचपन के उन दिनों को स्मृति के सहारे लिखा है जब वे विद्यालय में पढ़ रही थी। इस अंश में लड़कियों के प्रति सामाजिक रवैये, विद्यालय की सहपाठिनों, छात्रावास के जीवन और स्वतंत्रता आंदोलन के प्रसंगों का बहुत ही सजीव वर्णन है। बचपन की स्मृतियों में एक विचित्र सा आकर्षण होता है। स्मृति मतलब यादें में कभी-कभी लगता है जैसे सपने में सब देखा होगा, परिस्थितियां बहुत बदल जाती है। अपने परिवार में मैं कई पीढ़ी के बाद उत्पन्न हुई। मेरे परिवार में प्राय 200 वर्षों तक कोई लड़की थी ही नहीं। सुना है उसके पहले लड़कियों का पैदा होते ही मरम धाम भेज देते थे।
फिर मेरे बाबा ने बहुत दुर्गा पूजा की। हमारी कुल देवी दुर्गा थी। मैं उत्पन्न हुई तो मेरी बड़ी खातिर हुई और मुझे वह सब नहीं सहना पड़ा जो अन्य लड़कियों को सहना पड़ता है। परिवार में बाबा फारसी और उर्दू जानते थे। पिता ने अंग्रेजी पढ़ी थी। hindi का कोई वातावरण नहीं था। मेरी माता जबलपुर से आई तब वे अपने साथ hindi लाई। वे पूजा पाठ भी बहुत करती थी। पहले पहल उन्होंने मुझको पंचतंत्र पढ़ना सिखाया। महादेवी वर्मा अपने बचपन की स्मृतियों को तरोताज़ा करती हुई लेखिका महादेवी वर्मा जी कहती है कि उनका जन्म कई पीढ़ियों के बाद हुआ था, क्योंकि उनके परिवार में 200 वर्षों तक किसी लड़की का जन्म नहीं हुआ था। उससे पहले उस परिवार में पैदा होते ही लड़कियों को मार दिया जाता था। उसके बाबा ने दुर्गा देवी की आराधना की, जिसके फलस्वरूप महादेवी वर्मा का जन्म हुआ और उनका खूब आदर सत्कार हुआ। उन्हें पहले ऐसी लड़कियों की स्थिति से नहीं गुजरना पड़ा। उनकी माता जबलपुर की थी और उन्हें hindi से लगाव था। उनकी माता hindi जानती थी और उन्हें लेखिका को पंचतंत्र पढ़ाया। बाबा कहते थे, इसको हम विदुषी बनाएंगे। मेरे संबंध में उनका विचार बहुत ऊंचा रहा, इसलिए पंचतंत्र भी पढ़ा मैंने, संस्कृत भी पढ़ी। ये अवश्य चाहते थे कि मैं उर्दू फारसी सीख लूं, लेकिन वह मेरे वश की नहीं थी। मैंने जब एक दिन मौलवी साहब को देखा तो बस दूसरे दिन मैं चारपाई के नीचे जा छिपी। तब पंडित जी आए और संस्कृत पढ़ाने। माँ थोड़ी संस्कृत जानती थी, गीता में उन्हें विशेष रुचि थी। पूजा पाठ के समय मैं भी बैठ जाती थी और संस्कृत सुनती थी। उनके उपरांत उन्होंने मिशन स्कूल में रख दिया मुझको। मिशन स्कूल में वातावरण दूसरा था, प्रार्थना दूसरी थी। मेरा मन नहीं लगा, वहाँ जाना बंद कर दिया। जाने में रोने धोने लगी। तब उन्होंने मुझको क्राथवेस्ट गर्ल्स कॉलेज में भेजा, जहाँ मैं पाँचवें दर्जे में नाम लिखाई। इसके बाद देखिए क्या हुआ। उनके बाबा यानी लेखिका के जो बाबा थे यानी दादाजी थे, वे विदुषी उन्हें बनाना चाहते थे, मतलब उनका शादी नहीं करना चाहते थे। लेखिका ने पंचतंत्र के साथ साथ संस्कृत भी पढ़ी। उर्दू फारसी में रुचि न होने के कारण लेखिका उर्दू फारसी नहीं सीख सकी, लेकिन लेखिका को मिशन स्कूल भेजा गया। यहाँ नया वातावरण में उनका मन नहीं लगा। फिर उन्हें क्रॉस्टवेट गर्ल्स कॉलेज में पाँचवीं कक्षा में प्रवेश दिलाया गया। यहाँ विभिन्न धर्मों की लड़कियाँ थी, वे सभी एक साथ मेस में खाना खाती थी। यहाँ वातावरण बहुत अच्छा था। उस समय हिंदू लड़कियाँ भी थी, ईसाई लड़कियाँ भी थी। हम लोगों का एक ही मेस था। उस मेस में प्याज तक नहीं बनता था। वहाँ छात्रावास के हर एक कमरे में हम चार छात्राएं रहती थी। उनमें पहले ही साथिन सुभद्रा कुमारी मिली। सातवें दर्जे में वह मुझसे दो साल सीनियर थी। वे कविता लिखती थी और मैं भी बचपन से तुक मिलाती आई थी। बचपन में माँ लिखती थी, पद भी गाती थी। मीरा के पद विशेष रूप से गाती थी। सवेरे जागिए कृपाना निधान पंछी बन बोले, यही सुना जाता था। प्रभाती गाती थी। शाम को मीरा का कोई पद गाती थी। सुन सुनकर मैंने भी ब्रज भाषा में लिखना आरंभ किया। यहाँ आकर देखा कि सुभद्रा कुमारी चौहान जी खड़ी hindi बोली में लिखती थी।
मैं भी वैसे ही लिखने लगी, लेकिन सुभद्रा जी बड़ी थी, प्रतिष्ठित हो चुकी थी, उनसे छिपा छिपा कर लिखती थी। मैं एक दिन उन्होंने कहा, महादेवी तुम कविता लिखती हो? तो मैं डर के मारे कहा नहीं। अंत में उन्होंने मेरी डेस्क की किताबों की तलाशी ली और बहुत सारा निकल पड़ा उसमें से। तब मैंने जैसे किसी अपराधी को पकड़ते हैं, उन्होंने एक हाथ में कागज़ लिए और एक हाथ में मुझको पकड़ा, पूरे हॉस्टल में दिखाया आई और ये कविताएं लिखती है। फिर हम दोनों की मित्रता हो गई। क्रास्टवेट में एक पेड़ की डाल नीचे थी, जब और लड़कियां खेलती थी तब हम कविताएं लिखा करते थे। अब देखिए क्या हुआ, लेखिका को छात्रावास के कमरे में, यानी जो हॉस्टल था उसके कमरे में लगभग चार लड़कियों एक साथ रहना पड़ा, जिसमें उसकी पहली साथी थी, मतलब पहली साथी थी सुभद्रा कुमारी चौहान, जो उनसे दो साल लगभग बड़ी थी। संयोग से दोनों ही कविताएं लिखती थी। लेखिका के माँ भी कविता रचना करती थी, बशर्ते वो ब्रज भाषा में लिखती थी और ये भी लेखिका भी धीरे धीरे यानी महादेवी वर्मा भी धीरे धीरे ब्रजभाषा में लिखना शुरू की। और लेखिका की जो माँ थी वो मीरा के पद गाती थी। एक दिन क्या हुआ, लेखिका जो महादेवी वर्मा जी है वह सुभद्रा कुमारी चौहान से छिपा कर लिखती थी। वह सुभद्रा कुमारी चौहान को नहीं बताती थी कि वह कविताएं लिखती थी। लेकिन एक दिन सुभद्रा कुमारी चौहान उनका डेस्क को चेक करती है और बहुत सारी कविताएं निकल पड़ती है और वो क्या करती है, पूरे कॉलेज में बता देती है कि ये भी कविताएं लिखती है। उसके बाद दोनों में बहुत ही गहरा मित्रता हो गया और दोनों मिलकर कविताएं लिखना आरंभ किए। उस समय एक पत्रिका निकलती थी, स्त्री दर्पण, उसी में भेज देते थे, अपनी तुकबंदी छप जाती थी। फिर यहाँ कवि सम्मेलन होने लगे, हम लोग भी उनमें जाने लगे। hindi का उस समय प्रचार प्रसार था। मैं सन 1917 में यहाँ आई थी। उसके उपरांत गांधी जी का सत्याग्रह आरंभ हो गया और आनंद भवन स्वतंत्रता के संघर्ष का केंद्र हो गया। जहाँ तहाँ hindi का भी प्रचार चलता था, कवि सम्मेलन होते थे तो क्रास्टवेट से मैडम हमको साथ लेकर जाती थी। हम कविता सुनाते थे। कभी हरिऔध जी अध्यक्ष होते थे, कभी श्रीधर पाठक होते थे, कभी रत्नाकर जी होते थे, कभी कोई होता था। कब हमारा नाम पुकारा जाए बेचैनी से सुनते रहते। मुझको प्राय प्रथम पुरस्कार मिला, सौ से कम पदक भी मिले होंगे। एक बार की घटना याद आई कि एक कविता पर मुझे चांदी का एक कटोरा मिला, बड़ा नक्शादार सुंदर। उस दिन सुभद्रा नहीं गई थी। सुभद्रा प्राय ही जाती थी कवि सम्मेलन में। मैंने उनसे आकर कहा, देखो यह मिला। यानी एक बार क्या हुआ था, कवि सम्मेलन में मैडम के साथ एक दिन लेखिका को कविता पर चांदी का एक नक्शीदार सुंदर कटोरा पुरस्कार स्वरूप मिला था। उस दिन सुभद्रा कुमारी वे सम्मेलन में नहीं आई थी। लेखिका ने जब सुभद्रा कुमारी चौहान को यह कटोरा दिखाया तो उन्होंने उसी में खीर बनाकर खिलाने के लिए कहा। सुभद्रा ने कहा, ठीक है, अब तुम एक दिन खीर बनाओ और मुझे इस कटोरे में खिलाओ। उसी बीच आनंद भवन में बापू आए। बापू का मतलब महात्मा गांधी जी आए। हम लोग तब अपने जेब से खर्च में से हमेशा एक एक दो दो आने देश के लिए बचाते थे और बापू जब आते थे तब उन्हें वो पैसा दे देते थे।
उस दिन जब बापू के पास मैं गई तो अपना कटोरा भी लेते गई। मैंने निकाल कर बापू को दिखाया तो मैंने कहा, कविता सुनाने पर मुझको यह कटोरा मिला है। कहने लगे, अच्छा है, दिखा तो मुझको। मैंने कटोरा उनकी ओर बढ़ा दिया तो उसे हाथ में लेकर बोले, तू देती है इसे? अब मैं क्या कहती, मैंने दे दिया और लौट आई। दुख यह हुआ कि कटोरा लेकर कहते कविता क्या है, पर कविता सुनाने का उन्होंने नहीं कहा। लौटकर जब मैं सुभद्रा जी से कहा कि कटोरा तो चल गया, सुभद्रा जी ने कहा और जाओ दिखाने। फिर बोली, देखो भाई, खीर तो तुमको बनानी होगी, अब तुम चाहे तो पीतल की कटोरी में बनाओ। यानी एक दिन क्या हुआ था कि बापू आए थे उनके आनंद भवन में, महादेवी वर्मा ने बापू को क्या किया, वो कटोरा को दिखाया। कटोरा देखते ही महादेव महात्मा गांधी ने कहा उनसे कि तू देती है मुझे, तो अब यहाँ पर लेखिका कुछ कह नहीं सकी और वो कटोरा बापू लेकर चले गए। जब ये सारा बात जब सुभद्रा कुमारी को बताती है महादेवी वर्मा जी, तो सुभद्रा कुमारी जी बोलती है कि मुझे तो बस खीर खानी है, अब बस तुम पीतल में बनाओ या चांदी में बनाओ। सुभद्रा जी छात्रावास छोड़कर चली गई। तब उनकी जगह एक मराठी लड़की जेबुनिशा हमारे कमरे में आकर रही। वह कोल्हापुर से आई थी। जेबुन मेरा बहुत सा काम कर देती थी। वह मेरी डेस्क साफ कर देती थी, किताबें ठीक से रख देती थी। इस तरह मुझे कविता के लिए कुछ और अवकाश मिल जाता था। जेबुन मराठी शब्दों में मिलीजुली hindi बोलती थी। मैंने भी उससे कुछ कुछ मराठी सीखने लगी। वहाँ एक उत्सानी जी थी, जीतन बेगम। जेबुन जब इकड़े तिकड़े या लोकर लोकर जैसे मराठी शब्दों को मिलाकर कुछ कहती तो उस्तानी जी से टोके बिना न रहा जाता था। वाह, देसी कौवा मराठी बोली। जेबुन कहती थी, उन्हीं उस्तानी जी, यह मराठी कौवा मराठी बोलता है। जेबुन मराठी महिलाओं की तरह किनारीदार साड़ी और वैसा ही ब्लाउज पहनती थी। कहती थी कि हम मराठी हूँ तो मराठी बोलेंगे। छात्रावास के कमरे से सुभद्रा कुमारी के जाने के बाद उस कमरे में मराठी छात्रा जेबुनिशा आ गई। वह मराठी मिलीजुली hindi बोलती थी। उसके परिधान भी मराठी होते थे। उनका कहना था कि मैं मराठी हूँ तो मराठी बोलूँगी। उस समय सांप्रदायिकता न थी। जिस प्रांत से लोग जो लड़की आती थी वह वही भाषा बोला करती थी। उस समय हिंदू hindi उर्दू साथ साथ पढ़ाई पढ़ते थे भी और बोलते थे भी। सभी अपने अपने एक साथ प्रार्थना में एक साथ खड़े होते और साथ साथ प्रार्थना में बोलते थे। उस समय यह देखा कि मैंने कि सांप्रदायिकता नहीं की थी। जो अवध की लड़कियां थी वे आपस में अवधी बोलती थी। बुंदेलखंड से जो आती थी वे बुंदेली में बोलती थी। कोई अंतर ही नहीं आता था। हम पढ़ते hindi थे, उर्दू भी हमको पढ़ाई जाती थी, परंतु आपस में हम अपनी भाषा में ही बोलते थे। यह बहुत बड़ी बात थी। हम एक मेस में खाते थे, एक प्रार्थना में खड़े होते थे, कोई विवाद नहीं होता था। वही क्रम चला जो आज तक चलता आ रहा है। कभी-कभी बचपन के संस्कार ऐसे होते हैं कि जब हम बड़े हो जाते हैं तब तक चलते हैं। बचपन का एक और भी संस्कार था कि हम जहाँ रहते हैं थे वहाँ जवारा के नवाब रहते थे। उनकी नवाबी छिन गई थी। वे बेचारे एक बंगले में रहते थे। उसी कंपाउंड में हम लोग रहते थे।
बेगम साहिबा कहती थी कि हमको ताई कहो, हम लोग उनको ताई साहिबा कहते थे। उनके बच्चे हमारी माँ को चाची जान कहते थे। हमारा जन्मदिन वहाँ मनाए जाते थे, उनके जन्मदिन हमारे यहाँ मनाए जाते थे। उनका एक लड़का था, उसको राखी बांधने के लिए वह कहती थी, बहनों को राखी बांधनी चाहिए। राखी के दिन सवेरे से उसको पानी भी नहीं देती थी। कहती थी कि राखी के दिन बहनें राखी बांध जाए तब तक भाई को निराहार रहना चाहिए। बार बार कहलाती थी कि भाई भूखा बैठा है। राखी बंधवाने के लिए फिर हम लोग जाते थे, हमको लहरिए कुछ मिलते थे। इसी तरह मुहर्रम में हर कपड़े उनके बनते थे तो हमारे भी बनते थे। यानी क्या हुआ, लेखिका बचपन में जहाँ रहती थी वहाँ जवारा के नवाब भी रहते थे। उनकी नवाबी क्या हुआ था, छीन चुकी थी, यानी अंग्रेज लोग उनका नवाबी छीन लिए थे। बेगम साहिबा को सभी यानी बेगम जान कहती थी। लेखिका तथा अन्य सहेलियों के जन्मदिन वही मनाए जाते थे। वे अपने बेटे को लेखिका से राखी बंधवाती थी। मोहन नाम उन्हीं बेगम साहिबा का दिया हुआ था। वही प्रोफेसर मनमोहन वर्मा आगे चलकर जम्मू यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर रहे, गोरखपुर यूनिवर्सिटी के भी रहे। कहने का तात्पर्य यह है कि छोटे भाई का नाम वही चला तो ताई साहिब ने दिया। उनके यहाँ भी hindi चलती थी, उर्दू भी चलती थी। यूँ अपने घर में वे अवधी बोलते थे। वातावरण ऐसा था कि उस समय कि हम लोग बहुत निकट थे। आज की स्थिति देखकर लगता है जैसे वह सपना ही था। आज वह सपना खो गया। शायद वह सपना सत्य हो जाता तो भारत की कथा कुछ और होती। यानी उस उनके घर में hindi और उर्दू बोली जाती थी। उसी समय के वातावरण में हिंदू मुस्लिम सब अत्यंत निकट थे, मतलब बहुत ही नज़दीक थे। लेखिका कहती है कि वह सपना आज खो गया है। यदि वह सपना अगर सत्य हो जाता तो भारत आज कुछ और ही होता। अगर आप लोग इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर का वीडियो देखना चाहते हैं या यदि आप लोग class 9 का सभी चैप्टर्स का वीडियो लाइन वाइज देखना चाहते हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाकर जरूर देख ले।
आई होप गाइस आप लोगों को यह वीडियो हेल्पफुल लगी। फिर भी आपको कोई डाउट्स है तो आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम या ट्विटर पे फॉलो करके आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। मैं Pradeep bhagat मिलता हूं आपसे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।